आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर वन, जिसका नाम है The Fun They Had, यानी कि जो मज़ा वो किया करते थे। तो इस स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि ये स्टोरी जो है वो फ्यूचर में सेट की गई है, मतलब कि भविष्य में। मतलब ये कहानी आज के लोगों की नहीं है, ये कहानी भविष्य की है, जब किताबें और स्कूल जैसे हम उन्हें आज जानते हैं उस तरीके से नहीं होती होंगी, तो तब बच्चे कैसे पढ़ते होंगे। तो जैसे आप सोचो भविष्य में स्कूल कैसी होंगी, जैसे अभी कोरोना के टाइम पे हो रहा है, आप सब लोग भी अभी कंप्यूटर से पढ़ रहे हो, वर्चुअल क्लासरूम है, यानी कि आम, आप टीचर को आमने सामने एकदम पास में नहीं देख सकते, सिर्फ एक स्क्रीन पे यानी कि कंप्यूटर या मोबाइल पे देखते हो, या हो सकता है भविष्य में रोबोट टीचर बन के आ जाए। तो अब स्टार्ट करते हैं अपना lesson. Margie even wrote about it that night in her diary. On the page headed 17 May 2157, she wrote, Today Tommy found a real book. It was a very old book. Margie's grandfather once said that when he was a little boy, his grandfather told him there were stories were printed on paper. Margie ने उस रात को अपनी डायरी में भी उस बारे में लिखा। उस डायरी में उस दिन के पेज पर लिखा हुआ था 17 मई 2157, यानी कि वह साल, यानी कि अभी क्या चल रहा है, 2020, 2020 चल रहा है, और तब कौन सा साल होगा, 2157। उसने उस डायरी में लिखा, आज टॉमी को एक असली किताब मिली। वो एक बहुत पुरानी किताब थी। मार्जी के दादाजी ने एक बार कहा था कि जब वो छोटे बच्चे थे तब उनके दादा ने उन्हें बताया था कि एक ऐसा वक्त भी था जब सारी कहानियां पेपर पे छपती थी। They turned the pages which were yellow and crinkly, and it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen, you know. And then when they turned back to the page before, it had the same words on it that it had when they read it for the first time. उन्होंने पेज पलटे, वो पेज एकदम पीले से और क्रिंकली थे। क्रिंकली का मतलब होता है जिसमें बहुत सारे फोल्ड हुए हुए हों या लाइनें बनी हुई हों, ऐसे होते हैं ना पुरानी किताबों के पेज वैसे। और ये बहुत ही मज़ेदार था उनके लिए देखना कि ऐस, उसमें ऐसे शब्द थे जो हिल नहीं रहे थे, जो बिल्कुल रुके हुए थे, क्योंकि उन्हें हिलते हुए शब्दों की आदत थी। हिलते हुए शब्द कहाँ देखते हैं हम, जिससे कंप्यूटर में हिलते रहते हैं या फोन में ऐसा।
और जब उन्होंने वापस पेज पलटा तब भी उस पर वही पेज सेम शब्द थे और वो शब्द हटे नहीं थे। Gee, said Tommy, what a waste. When you are through with the book, you just throw it away, I guess. Our television screen must have had a million books on it, and it's good for plenty more. I wouldn't throw it away. Tommy ने कहा, छी कितना वेस्ट है ये, जब किताब खत्म हो जाए तो आप उसे बस फेंक दोगे, मुझे ऐसा लगता है। हमारी जो टीवी की स्क्रीन है उसमें तो कितनी सारी किताबें, टीवी, कंप्यूटर, मोबाइल, उसमें तो कितनी ही सारी किताबें हैं और अभी उसमें और भी आ सकती हैं, तो मैं उसे तो नहीं फेंकता या फेंकूँगा। Same with mine, said Margie. She was 11 and hadn't seen an, as many telebooks as Tommy had. He was 13. She said, Where did you find it? In my house, he pointed without looking because he was busy reading. In the attic. What's it about? School. फिर मार्जी ने कहा, मेरे साथ भी ऐसा ही है, मैं भी अपनी टीवी स्क्रीन को कभी फेंकूँगी नहीं, टीवी स्क्रीन या कंप्यूटर को कभी फेंकूँगी नहीं। वो 11 साल की थी और उसने इतनी सारी कंप्यूटर वाली किताबें नहीं देखी थी जितनी टॉमी के पास थी। टॉमी उससे 2 साल बड़ा था, यानी वो 13 साल का था। फिर मार्जी ने कहा, तुम्हें ये किताब कहाँ मिली? टॉमी ने बताया, मेरे घर में। और, अ, उसने बिना देखे इशारा किया एटिक की तरफ। एटिक एक स्टोर रूम, अ, जैसा होता है, और उसने बिना देखे इसलिए इशारा किया क्योंकि वो पढ़, उस किताब को पढ़ने में व्यस्त था। फिर मार्जी ने उससे पूछा, ये किताब किस बारे में है? टॉमी ने बताया, स्कूल के बारे में। Margie was scornful. School? What's there to write about school? I hate school. Margie always hated school, but now she hated it more than ever. The mechanical teacher had been giving her test after test in geography, and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the county inspector. Margie जो थी वो स्कॉर्नफुल थी। स्कॉर्नफुल का मतलब मार्जी को ऐसा, मार्जी ऐसा दिखाना चाह रही थी कि ये चीज कितनी बेकार है। स्कूल? ऐसा क्या है स्कूल के बारे में लिखने को? मुझे तो स्कूल से नफरत है। मार्जी को स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं था, पर अब उसे स्कूल पहले से ज्यादा नापसंद था। जो Was a little, round little man with a red face and a whole box of tools with dials and wires. He smiled at Margie and gave her an apple, then took the teacher apart. Margie had hoped he wouldn't know how to put it together again, but he knew how all right, and after an hour or so, there it was again, large and black and ugly, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. तो मार्जी की जो मम्मी थी उन्होंने काउंटी इंस्पेक्टर को बुलाया। तो काउंटी इंस्पेक्टर को अपन ऐसा मान सकते हैं कि जो कंप्यूटर ठीक करता हो या मैकेनिक हो। तो वो एक गोल छोटा सा आदमी था जिसका लाल चेहरा था और उसके पास बहुत सारे टूल्स का, जैसे कि पेचकस, प्लास, इन सब सामानों का एक बड़ा सा बॉक्स था, डब्बा था, जिसके ऊपर बहुत सारे तार थे। वो मार्जी की तरफ देखकर मुस्कुराया और उसे एक एप्पल दी, सेब दी खाने को। और फिर उस टीचर को, यानी कि मार्जी के लिए टीचर क्या थे, कंप्यूटर, उसको लेकर चला गया। मार्जी चाहती थी कि काश उसे ये पता ना हो कि वापस उसे ठीक कैसे करना हो, पर उस मैकेनिक को तो सब कुछ पता था और ऐस इसीलिए एक घंटे के बाद वापस वो उस कंप्यूटर को ठीक करके ले आया, जो कि लार्ज यानी कि बड़ा, काला और बहुत ही बदसूरत सा दिखने वाली एक बड़ी सी स्क्रीन थी, जैसे कि बड़ी सी टीवी होती है वैसी स्क्रीन जिसके ऊपर सारे लेसन्स दिखाए जाते थे और क्वेश्चन पूछे जाते थे। That wasn't so bad. The part Margie hated most was the slot where she had to put homework and test papers. She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was six years old. And the mechanical teacher calculated the marks in no time. पर ये सब उतना भी बुरा नहीं था। जो मार्जी को सबसे ज़्यादा नापसंद चीज़ थी वो थी वो टाइम जब मार्जी को अपना सारा होमवर्क और जो भी वो टेस्ट में पेपर पे लिखती थी उन सबको एक कोड, एक पंच कोड, यानी कि उसको दबाना पड़ता था वो कोड में, उन उन सारी लिखी हुई चीज़ों को उसको कोड में बताना पड़ता था। और वो कोड उस, उसे कब सिखाया गया था? जब वो छः साल की थी। और वो जो मैकेनिकल टीचर जो था, यानी कि कंप्यूटर था, वो थोड़ी सी देर में उसके मार्क्स उसको कैलकुलेट करके बता देता था। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. He said to her mother, It's not the little girl's fault, Mrs. Jones. I think the geography sector was geared a little too quick. Those things happen sometimes. I've slowed it up to an average 10-year level. Actually, the overall pattern of her progress is quite satisfactory. And he patted Margie's head again.
वो इंस्पेक्टर हंसा और जैसे ही उसका काम खत्म हुआ उसने मार्जी के सर पे सर सहलाया। उसने उसकी माँ को कहा, इसमें इस छोटी बच्ची की कोई गलती नहीं है, मिसेस जोन्स। मिसेस जोन्स मतलब मार्जी की मम्मी। मुझे ऐसा लगता है कि ज्योग्राफी सेक्टर यानी कि भूगोल का जो सेक्टर था वो थोड़ा ज़्यादा तेज़ चल रहा था उसकी क्लासें। ऐसा कभी कभार होता है, तो मैंने इसको स्लो कर दिया यानी धीमा कर दिया है एक दस साल के बच्चे जितना। और वैसे भी इसकी अभी तक की प्रोग्रेस काफ़ी सही है। Margie was disappointed. She had been hoping they would take the teacher away altogether. They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month because the history sector had blanked out completely. Margie बहुत उदास हो गई। वो ये चाह रही थी कि वो उस टीचर को हमेशा के लिए यानी कि उस कंप्यूटर को हमेशा के लिए ले जाएंगे। एक बार वो टॉमी के टीचर को यानी उस कंप्यूटर को भी लेके गए थे एक महीने तक, क्योंकि हिस्ट्री के लेसन उसमें बिल्कुल दिखना बंद हो गए थे। So she said to Tommy, why would anyone write about school? Tommy looked at her with very superior eyes. Because it's not the our kind of school, stupid. This is the kind old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago. He added loftily, pronouncing the word carefully. Centuries ago. Margie was hurt. Well, I don't know what kind of school they had all that time ago. She read the book over his shoulder for a while, then said, Anyway, they had a teacher. तो उसने टॉमी से कहा, कोई स्कूल के बारे में क्या लिखेगा और क्यों लिखेगा? टॉमी ने उसकी तरफ देखा और उसे कहा, क्योंकि हमारे जैसा स्कूल नहीं है बुद्धू, ये पुराने पुराने टाइप का स्कूल है जिस जो जो सौ बहुत सौ साल से भी पुराना है। फिर उसने एक बहुत ही सुपीरियर यानी कि बड़े होने के नाते उस शब्द को कहा, नहीं सौ साल भी नहीं, सदियों पुराना स्कूल। माँ जी दुखी हो गई। उसने कहा, वैसे मुझे नहीं पता कि उनके टाइम कैसी स्कूल होगी, पर जो भी हो उनके पास भी टीचर होगा। Sure, they had a teacher, but it wasn't a regular teacher. It was a man. A man? How could a man be a teacher? Well, he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them questions. A man isn't smart enough. Sure he is. My father knows as much as my teacher. He knows almost as much, I betcha.
फिर टॉमी ने कहा, हाँ उनके टीचर थे, पर वो हमारे टीचर जैसे नहीं थे। वो एक आदमी हुआ करता था उनका टीचर। आदमी? तब मार्जी ने कहा, आदमी? एक आदमी टीचर कैसे हो सकता है? वैसे वो सिर्फ लड़के और लड़कियों को चीज़ें बताता था, उन्हें होमवर्क देता था और उनसे सवाल पूछता था। मार्जी ने कहा, एक आदमी इतना स्मार्ट यानी कि इतना समझदार नहीं हो सकता। तब टॉमी ने कहा, हो सकता है, मेरे पापा को भी उतना ही पता है जितना मेरे कंप्यूटर को। तो तब मार्जी ने कहा कि उनको उतना ही पता होगा, पर कंप्यूटर से ज़्यादा नहीं, मैं तुमसे शर्त लगा सकती हूँ। Margie wasn't prepared to dispute that. She said, I wouldn't want a strange man in my house to teach me. Tommy screamed with laughter. You don't know much, Margie. The teachers didn't live in the house. They had a special building and all the kids went there. And all the kids learned the same thing. Sure, if they were the same age. Margie उससे लड़ने के लिए तैयार नहीं थी। उसने कहा, पर मैं नहीं चाहूँगी कि मेरे घर में कोई अनजान आदमी आकर मुझे पढ़ाए। मैं नहीं चाहूँगी कि मेरे घर में कोई अनजान आदमी आकर पढ़ाए। टॉमी बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसा। तुम्हें ज़्यादा नहीं पता मार्जी, वो टीचर घर में नहीं रहते थे। उनके पास एक स्पेशल, एक ख़ास किस्म की बिल्डिंग इमारत थी और सारे बच्चे वहीं जाते थे। और तब मार्जी ने उससे पूछा, और क्या सारे बच्चे एक ही जैसी चीज़ सीखते थे? हाँ, अगर वो सेम एज के हों, यानी एक ही उम्र के हो, ऐसा टॉमी ने जवाब दिया। But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches, and that each kid has to be taught differently. Just the same, they didn't do it that way then. If you don't like it, you don't have to read the book. I didn't say I didn't like it, Margie said quickly. She wanted to read about those funny schools. पर मेरी माँ कहती है कि एक बच्चे, एक टीचर को, पर मेरी माँ कहती है कि एक टीचर को हर लड़के और हर लड़की के दिमाग के हिसाब से एडजस्ट होना चाहिए जिन्हें उसे पढ़ाना हो, और हर बच्चे को पढ़ाने का तरीका अलग होता है।
हाँ ऐसा है, वो भी ऐसा ही करते थे, पर इस तरीके से नहीं। अगर तुम्हें नहीं पसंद तो तुम्हें ये बुक नहीं पढ़नी चाहिए। मैंने ऐसा नहीं कहा कि मुझे नहीं पसंद, मार्जी ने एकदम से कहा। वो चाहती थी कि वो उन फनी यानी कि वो मजाकिया स्कूलों के बारे में पढ़े। They weren't even half finished when Margie's mother called, Margie, school. Margie looked up. Not yet, Mama. Now, said Mrs. Jones. And it's probably time for Tommy too. Margie said to Tommy, Can I read the book some more with you after school? Maybe, he said nonchalantly. He walked away whistling, the dusty old book tucked beneath his arm. उन लोगों ने आधी भी नहीं खत्म की थी जब मार्जी की मम्मी ने बुलाया, मार्जी स्कूल का टाइम हो गया है। मार्जी उठी और उसने कहा, अभी नहीं मम्मा। मिसेस जोन्स ने कहा, अभी। और टॉमी का, टॉमी की स्कूल का भी टाइम हो गया है। मार्जी ने टॉमी से कहा, क्या मैं तुम्हारे साथ ये बुक स्कूल के बाद पढ़ सकती हूँ? टॉमी ने कहा, शायद, और बिना कोई ज़्यादा ध्यान देते हुए। और वो सीटी बजाते हुए निकल गया और उसकी बाजुओं के नीचे वो किताब फंसी हुई थी। Margie went into the school room. It was right next to her bedroom and the mechanical teacher was on and waiting for her. It was always on at the same time except Saturday and Sunday because her mother said little girls learned better if they learned at regular hours. Margie अपने स्कूल गई, स्कूल रूम में गई। वो उसके बेडरूम से, उसके कमरे से बिल्कुल अड़ाकर रूम था और वो मैकेनिकल टीचर यानी कि कंप्यूटर चालू होकर उसका इंतज़ार कर रहा था। वो हमेशा वक्त पे होता था, सिवाय सैटरडे और संडे छोड़कर, यानी शनिवार और रविवार छोड़कर, क्योंकि उसकी माँ कहती थी कि छोटी लड़कियों, छोटी लड़कियाँ ज़्यादा अच्छे से सीखती हैं अगर वो एक ही टाइम पर रोज़ पढ़े तो। The screen was lit up and it said, Today's arithmetic lesson is on the addition of proper fractions. Please insert yesterday's homework in the proper slot. वो स्क्रीन चालू हो गई और उस पर लिखा हुआ था कि आज का अरिथमेटिक लेसन है, यानी कि आज का मैथ्स का गणित का लेसन है प्रॉपर फ्रैक्शन को जोड़ना।
प्लीज़ इसमें कल का होमवर्क डालिए। Margie did so with a sigh. She was thinking about the old school they had when her grandfather's grandfather was a little boy. All the kids from the whole neighborhood came, laughing and shouting in the schoolyard, sitting together in the schoolroom, going home together at the end of the day. They learned the same things so they could help one another with the homework and talk about it. And the teachers were people. The mechanical teacher was flashing on the screen when we add fractions half and four. Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. She was thinking about the fun they had. Margie ने बड़े दुखी मन से अपना होमवर्क डाला। वो सोच रही थी पुराने स्कूल के, पुराने ज़माने के स्कूल के बारे में जो उस समय हुआ करते थे जब उसके दादा के भी दादा एक बहुत छोटे बच्चे हुआ करते थे। तब सारे बच्चे पड़ोस में आ जाए, अब पड़ोस से सारे बच्चे आकर हंसकर चिल्लाकर स्कूल में एक, स्कूल के आंगन में इकट्ठा हो जाया करते थे, एक साथ बैठा करते थे स्कूल में, घर साथ जाया करते थे, एक जैसी चीज़ें सीखते थे ताकि एक दूसरे को मदद कर सके होमवर्क के साथ। और टीचर जो थे वो भी इंसान हुआ करते थे। फिर उसके बाद देखा कि जो मैकेनिकल टीचर है कंप्यूटर, उस पर लिखा हुआ आ रहा था कि अब हम फ्रैक्शन हाफ को यानी आधे और एक चौथाई को जोड़ेंगे। मार्जी यही सोच रही थी कि उन बच्चों को कितना पसंद आते होंगे पुराने दिन और उन्हें उन पुराने दिनों से कितना प्यार होगा। वो सोच रही थी किसके बारे में, उस मज़े के बारे में जो वो किया करते थे। तो ये था हमारा लेसन नंबर वन। अब हम करेंगे क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, answer these questions in a few words और a couple of sentences each. First question है, how old are Margie and Tommy? तो इसका जवाब है मार्जी 11 साल की और टॉमी 13 साल का है। Question two, what did Margie write in her diary? Margie ने अपनी डायरी में क्या लिखा? इसका जवाब है मार्जी ने अपनी डायरी में लिखा, आज 17 मई दो हज़ार एक सौ सत्तावनवें साल में टॉमी को एक असली किताब मिली। Had Margie ever seen a book before? क्या मार्जी ने पहले कभी एक किताब देखी थी? इसका जवाब है नहीं। What things about the book did she find strange? उसे किताब के बारे में क्या चीज़ें अजीब लगी? उस किताब के पीले और एकदम सल में पड़े हुए पेज पन्ने थे और उस किताब के जो शब्द थे वो रुके हुए थे।
वो एक, वो इधर उधर घूम नहीं रहे थे जैसे कि कंप्यूटर की स्क्रीन पर शब्द घूमते हैं। उसे ये चीज़ें अजीब लगी। What do you think a telebook is? आपको क्या लगता है एक टेलीबुक क्या होता है? तो एक टेलीबुक जो होती है वो एक टीवी स्क्रीन पर दिखाई जाने वाली किताब होती है और उसमें और जैसे एक सामान्य किताब होती है उसी तरह का, उसी तरह के शब्द आपको उस टेलीबुक में दिखाई देते हैं। बस फ़र्क इतना होता है उसे आप टीवी पर देख सकते हैं, हाथ में नहीं पकड़ सकते। Where was Margie school? Did she have any classmates? Margie का स्कूल कहाँ था? क्या उसके कोई सहपाठी थे? मार्जी का स्कूल उसी के बेडरूम के पास था, यानी कि उसी के कमरे के पास था। नहीं, उसका कोई सहपाठी नहीं था। What subjects did Margie and Tommy learn? Margie and और टॉमी क्या विषय की पढ़ाई करते थे? तो मार्जी सीखती थी ज्योग्राफी और मैथमेटिक्स, यानी कि भूगोल और गणित, और टॉमी सीखता था हिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स, यानी कि इतिहास और गणित। अगला जवाब है, आ, अगला क्वेश्चन है, answer the following with refer the story. I wouldn't throw it away. I wouldn't throw it, मैं इसे नहीं फेंकना चाहूंगी। हु फेंकना चाहूंगा या चाहूंगी। Who says these words? ये शब्द किसने कहे? ये शब्द मार्जी ने कहे। What does it refer to? It refers to that real book that Tommy found. It का मतलब यहाँ पे वो असली किताब है जो टॉमी को मिली। What is it being compared with by the speaker? तो जो स्पीकर है वो उसे कंपेयर कर रहा है एक टेली बुक से। Question number two. Sure, they had a teacher, but it wasn't a regular teacher. It was a man. Who does they refer to? What does regular mean here? What is it contrasted with? हाँ, उनकी, उन, उनके पास टीचर होते थे, पर वो एक आम हमारे जैसा टीचर नहीं, वो एक आदमी हुआ करता था। तो यहाँ पे दे कौन है, यानी कि वो कौन है? तो यहाँ वो, वो लोग हैं जो पुराने ज़माने के लोग थे। रेगुलर का मतलब यहाँ क्या है? रेगुलर का मतलब वो मैकेनिकल टीचर या कंप्यूटर जो उनके पास था, और उसे किससे कंपेयर किया गया है? एक नॉर्मल टीचर जो पहले के ज़माने में हुआ करता था या और जो जिंदा इन हुआ करता था। अगला क्वेश्चन है, अब हमें इन क्वेश्चन को एक शॉर्ट पैराग्राफ में जवाब देना है इनका।
ठीक है, तो पहला सवाल है, मार्जी और टॉमी के टीचर कैसे थे? तो मार्जी और टॉमी के टीचर मैकेनिकल टीचर थे, यानी कि कंप्यूटर के ऊपर कंप्यूटर पढ़ाया करता था उनको, कंप्यूटर या टीवी पे। उनका एक जिंदा इंसान टीचर नहीं था जो लोगों को, जो बच्चों को क्लासरूम में पढ़ाए। अगला सवाल है, why did Margie's mother send for the county inspector? Margie की मम्मी ने काउंटी इंस्पेक्टर को क्यों बुलवाया? मार्जी की मम्मी ने काउंटी इंस्पेक्टर को इसलिए बुलाया क्योंकि मैकेनिकल टीचर ढंग से काम नहीं कर रहा था, यानी कि कंप्यूटर। वो ज्योग्राफी में उसको एक के बाद एक टेस्ट दिया जा रहा था और वो बहुत बुरी तरह से फेल हो रही थी। What did he do? County inspector ने क्या किया? काउंटी इंस्पेक्टर ने मैकेनिकल टीचर का जो स्पीड था वो एक दस साल के बच्चे के ऊपर कर दिया। मैकेनिकल टीचर की स्पीड जो थी वो कंट्रोल हो गई और मार्जी के दिमाग के हिसाब से एडजस्ट कर दी गई। Why was Margie doing badly in geography? What did the county inspector do to help her? Margie geography में इतना बुरा क्यों कर रही थी और काउंटी इंस्पेक्टर ने क्या किया उसकी मदद करने के लिए? मार्जी ज्योग्राफी में, भूगोल में इसलिए पीछे पर है, रह रही थी क्योंकि मैकेनिकल टीचर यानी कंप्यूटर जो था वो उसे बहुत जल्दी जल्दी क्वेश्चन दिखाया जा रहा था। काउंटी इंस्पेक्टर ने उसकी स्पीड।
अगला क्वेश्चन है, what had once happened to Tommy's teacher? एक बार टॉमी की टीचर को क्या हुआ? टॉमी का टीचर उससे कब ए, एक बार एक महीने के लिए ले लिया गया था क्योंकि जो हिस्ट्री के लेसन थे वो बिल्कुल आना बंद हो गए थे, यानी इतिहास के लेसन। तो टॉमी के पास उस टाइम पे कुछ करने को नहीं था, वो सिर्फ मजे कर रहा था। अगला क्वेश्चन है, did Margie have regular days and hours for school? If so why? क्या मार्जी भी रोज स्कूल रोज और रोज के उसके दिन और घंटे फिक्स थे स्कूल के लिए? अगर ऐसा था तो क्यों था? हाँ, मार्जी के दिन और घंटे फिक्स थे स्कूल के लिए क्योंकि उसकी माँ कहा करती थी कि छोटी लड़कियाँ तब अच्छे से सीखती हैं अगर वो आ, रोज एक ही समय पर पढ़े तो। अगला क्वेश्चन है, how does Tommy describe the old kind of school? Tommy ने पुराने टाइप के स्कूल को किस तरीके से उसका वर्णन किया? टॉमी ने बताया कि पुराने टाइप के स्कूल बड़े ही अलग थे, उनकी एक स्पेशल बिल्डिंग थी और सारे बच्चे वहीं पढ़ने जाते थे। वो हँसते थे और स्कूल के आँगन में चिल्लाते थे और वो साथ में बहुत मस्ती करते थे और सारे लेसन एक साथ क्लासरूम में सीखते थे।
और वो बच्चों को होमवर्क दिया करते थे। और जो टीचर थे वो मैकेनिकल टीचर यानी कि कंप्यूटर नहीं बल्कि जीते जागते इंसान थे। अगले जो क्वेश्चन है इनको हमें दो से तीन पैराग्राफ में इनके जवाब देने हैं। अगला क्वेश्चन है, what are the main features of the mechanical teachers and the school rooms that that Margie and Tommy have in the story? तो जो मैकेनिकल टीचर और जो स्कूल रूम था, यानी कि जो कंप्यूटर और जो उनका स्कूल का जो कमरा था, जो मार्जी और टॉमी का कमरा था, उसके क्या मेन फीचर्स थे? तो मार्जी और टॉमी दोनों के पास मैकेनिकल टीचर थे, यानी कंप्यूटर टीचर, और उन दोनों को ही स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी पढ़ाई के लिए। मैकेनिकल टीचर जो था वो घर के किसी एक कमरे में रखा हुआ था, यानी कि कंप्यूटर, और वो उससे अलग-अलग विषयों की जानकारी ले सकते थे। उनके ऐसे कोई क्लासरूम नहीं थे जहाँ पे बच्चे एक साथ बैठकर पढ़ें। वो सिर्फ टेली बुक्स से पढ़ते थे। टेली बुक्स यानी कि वो किताबें जिनको आप टीवी पे देख सकते हैं, और उसके लिए इन्हें किताबों की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। और एग्ज़ाम भी अलग तरीके से होते थे, वो अपना होमवर्क अलग तरीके से करते थे। मार्ची को अपना होमवर्क एक पंच कोड में लिखना पड़ता था, जो उसने जब वो छः साल की थी तब सीखा था। अगला क्वेश्चन है, why did Margie hate school? Why did she think the old school of old kind of school must have been fun? तो मार्जी को पुराना स्कूल क्यों नहीं, क्यों वो पुरा, क्यों मार्जी स्कूल से नफरत करती थी और उसे क्यों लगता था कि पुराने ज़माने के स्कूल अच्छे हुआ करते होंगे? मार्जी स्कूल, मार्जी को स्कूल इसलिए नहीं पसंद था क्योंकि उसके पास एक मैकेनिकल टीचर था, यानी कि कंप्यूटर, और वो जो उसके घर में ही था, और उसे उस रूम में अकेले बैठना पड़ता था और अपने सारे असाइनमेंट, अपने सारे होमवर्क करने पड़ते थे। और जो मार्जी को सबसे ज़्यादा बेकार लगता था वो था जब उसे अपने होमवर्क और टेस्ट पेपर को वहाँ पे पंच कोड में डालना पड़ता था। उसे ऐसा लगा कि पुराने स्कूल इसलिए मज़ेदार होंगे क्योंकि वहाँ सारे बच्चे एक साथ बैठा करते थे, वो मज़े करते थे, हँसते थे और स्कूल के आँगन में चिल्लाते थे। तो बच्चों को अपनी क्षमताएँ बढ़ाने के लिए आस-पास में और दूसरे बच्चे चाहिए होते हैं। अगर वो अलग हो जाते हैं तो उन्हें बहुत अकेला महसूस होता है। अगला सवाल है, क्या आपको लग, do you agree that Margie that, do you agree with Margie that schools today are more fun than the school in the story? Give reasons for your answer. तो क्या आप भी मार्जी के साथ अग्री करते हो इस बात पे कि आजकल के स्कूल इस कहानी में जैसे स्कूल बताएँ, यानी कि आप, क्या आपका स्कूल इस कहानी के स्कूल से ज़्यादा मज़ेदार है?
तो इस बात में तो कोई शक नहीं कि आज के स्कूल ज़्यादा मज़ेदार हैं बजाय उसके जो ये फ्यूचर का स्कूल यानी भविष्य का स्कूल बताया गया इस कहानी में। इस स्कूल में कुछ नहीं है, बस एक मैकेनिकल टीचर है जिसमें कोई भावनाएँ नहीं है और उसके पास ये क्षमता नहीं है कि वो एक बच्चे की भावनाओं को समझ सके। और पर आज और आजकल के स्कूल जो हैं वो बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट यानी पूरी तरह से विकास पर ध्यान देते हैं। वो सारे बच्चे एक ही चीज़ें सीखते हैं और जो टीचर है वो भी असली इंसान होते हैं। तो बच्चे एक साथ बैठते हैं, एक साथ सीखते हैं, तो इस तरीके से उन्हें अकेला महसूस नहीं होता। फिर अगला सवाल है adverbs. Read the sentence taken from the story. तो अब हमें ये सेंटेंस पढ़ना स्टोरी से दिया गया है। They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month because the history teach sector had blanked out completely. The word complete is an adjective. When you add ly to it, it becomes an adverb. उन्होंने एक बार टॉमी के टीचर को एक महीने तक ले लिया था क्योंकि हिस्ट्री के लेसन बिल्कुल दिखने बंद हो गए थे। तो बिल्कुल कंप्लीटली जो है, द, जो कंप्लीट शब्द है वो एक एडजेक्टिव होता है। तो अगर उसके आगे आप एल वाई लगा देते हो तो वो एक एडवर्ब बन जाता है। तो अब पहला सवाल है, हमें इस लेसन से वो सारे सेंटेंस ढूँढने हैं जो इन एडवर्ब से मैच करते हों। तो पहला है awfully, A W F U L L Y. तो इसका आंसर है पैराग्राफ वन में जो है and it was awfully, and it was off funny. दूसरा है sorrowfully, S O R R O W F U L L Y. तो इसका जवाब है पैराग्राफ थ्री, थ्री में until her mother had shaken her head sorrowfully, paragraph three. फिर तीसरा है कंप्लीटली, जिसका अभी अपने हमने ऊपर देखा एग्जाम्पल। फिर चौथा है loftily, L O F T I L Y. तो इसका जवाब है पैराग्राफ सिक्स में ही एडेड लॉफ्टिली। फिर है carefully, C A R E F U L L Y. इसका जवाब है पैराग्राफ सिक्स में प्रोनाउंसिंग द वर्ड केयरफुली। अगला सेंटेंस है, अगला है word carefully, C A R E F U L L Y. तो इसका आंसर है पैरा, पैराग्राफ सिक्स में जहाँ पे है प्रोनाउंसिंग द वर्ड केयरफुली। फिर लास्ट है differently, D I F F E R E N T L Y. इसका आंसर है पैराग्राफ एट में each kid has to be taught differently. तो ये सब आप अपनी बुक्स में चेक करना।
अब अगला क्वेश्चन है कि अब हमको इन एडवर्ब्स को, तो एडवर्ब्स पहली बात क्या चीज़ होती है? एडवर्ब्स मतलब वो शब्द जो क्रिया बताए किसी भी चीज़ की। तो अब हमें इन एडवर्ब्स को यूज करके इन फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है। तो पहला है the report must be read dash so that performance can be improved. तो ये क्या कह रहा है सेंटेंस की रिपोर्ट को पढ़ना चाहिए डैश किस तरीके से ताकि परफॉर्मेंस बढ़े। तो रिपोर्ट को किस तरीके से, ध्यान से, यानी कि केयरफुली। तो पहला आंसर होगा carefully, C A R E F U L L Y. दूसरा है at the interview Sameer answered our shrugging his shoulders. At the interview Sameer answered his answered our question dash shrugging his shoulders. मतलब इंटरव्यू में समीर हमारे सवाल का जवाब दिया किस तरीके से, अपने कंधे झुकाते हुए किस तरीके से, लॉफ्टिली। लॉफ्टिली, लॉफ्टिली मतलब बिल्कुल इच्छा से नहीं, L O F T I L Y. तीसरा है we all behave dash when we are tired और हंग्री। हम सब डैश तरीके से पेश आते हैं जब भी हम थके हुए या भूखे हों। तो हम किस तरीके से, अलग तरीके से, डिफरेंटली। तो थर्ड का आंसर है differently, D I F F E R E N T L Y. फिर फोर्थ है the teacher shook her head dash when Ravi lied to her. तो टीचर ने अपना सर डैश किस तरीके से झुकाया जब रवि ने उनसे झूठ बोला, सॉरोफुली, यानी दुखी मन से। S O R R O W F U L L Y, ये है फोर्थ का आंसर। फिर फिफ्थ है I dash forgot about it, मैं उसके बारे में भूल गया या भूल गई, किस तरीके से, पूरी तरीके से, यानी कि completely, C O M P L E T E L Y, completely. फिर सिक्स्थ है when I complimented Revati on her success she just smiled dash and turned away. मतलब जब मैंने रेवती को उसकी सक्सेस पे, उसकी जीत पर uh, बधाई दी तो वो सिर्फ हंस के, किस तरीके से हंसी और मुड़ गई, nonchalantly, N O N C H A L A N T L Y, मतलब बिना किसी एक्साइटमेंट पे, बिना किसी उत्साह के सिर्फ मुस्कुरा के घूम गई। फिर अगला है the president of the company is dash busy and will not be able to meet you. मतलब president of the company is किस तरीके से बिजी हैं और मिल नहीं पाएंगे, ऑफुली, यानी कि बहुत बुरी तरीके से व्यस्त हैं।
तो इधर सोएगी?
तो सेवेंथ का आंसर है awfully, A W F U L L Y. फिर लास्ट है I finished my work dash so that I को I could go out to play. तो मैंने अपना काम खत्म कर लिया किस तरीके से, ताकि मैं बाहर जाके खेल सकूं जल्दी से, quickly, Q U I C K L Y. तो अब अगला क्वेश्चन है कि हमको इन एडवर्ब से एडजेक्टिव्स बनाने हैं। तो जो एडवर्ब्स से होते हैं उनसे अगर एडजेक्टिव्स बनाने होते हैं तो हमको, अ, जहाँ अगर कोई एडजेक्टिव वाई पे खत्म हो रहा हो तो उस वाई की जगह आई लग जाएगा और एल वाई जुड़ जाएगा, यानी कि I L Y. तो जैसे पहला है एंग्री, तो उसका होगा angrily, A N G R I L Y. दूसरा है हैप्पी, तो उसका होगा happily, H A P P I L Y. तीसरा है मैरी, ए, तो उसका होगा merrily, M E R R I L Y. फिर चौथा है स्लीपी, तो उसका होगा sleepily, S L E E P I L Y. फिर पांचवा है इजी, तो उसका होगा easily, E A S I L Y. फिर उसके बाद में है नॉइजी, तो उसका होगा noisily, N O I S I L Y. फिर है टाइडी, तो उसका होगा tidily, T I D I L Y. फिर है ग्लूमी, तो उसका होगा gloomily, G L O O M I L Y. अब अगला क्वेश्चन क्या है, if not and unless. तो इमेजिन करो, imagine that Margie's mother told her you'll awful if you don't finish your history lesson. तो इमेजिन करो कि मार्जी की मम्मी ने उसको कहा कि तुम्हें बहुत बुरा लगेगा अगर तुमने अपना हिस्ट्री का, इतिहास का लेसन खत्म नहीं किया तो। मतलब वो इसकी जगह क्या कह सकती थी, you will feel awful unless you finish your history lesson. Unless का मत, it means if not. Sentences with unless और if not are negative conditional sentences. और उसकी मम्मी और क्या कह सकती थी कि तुम्हें बुरा लगेगा जब तक तुम अपना हिस्ट्री का लेसन, अ, अगर तुमने अपना हिस्ट्री का लेसन खत्म नहीं किया तो।
ये देखें कि नोटिस करो कि इन दोनों सेंटेंसेस में दो पार्ट हैं। तो जो पार्ट if not से शुरू होता है या फिर अनलेस से, वो हमें बताता है कि कंडीशन क्या है, यानी कि सिचुएशन क्या है, स्थिति क्या है। This part has a verb in the present tense. Look at the verbs don't finish, finish in the sentences above. तो इस पार्ट में एक क्रिया है जो कि प्रेजेंट टेंस में है, यानी कि वर्तमान के टेंस में है। तो जैसे कि don't finish, finish. और जो दूसरा पार्ट ऑफ सेंटेंस है वो हमें बताता है कि रिजल्ट क्या होगा, वो हमें बताता है कि क्या होगा या क्या नहीं होगा। तो इसमें जो वर्ब होती है, क्रिया होती है, वो फ्यूचर टेंस में होती है, यानी कि you will feel, यानी कि तुम्हें ऐसा महसूस होगा या तुम्हें ऐसा लगेगा। तो अब हमें इन दोनों टेंसेस को देखना है, जैसे इन फॉलोइंग एग्जाम्पल में। तो फ्यूचर टेंस पहले है और बाद में है प्रेजेंट टेंस। तो जैसे there won't be any books left unless we preserve them, मतलब कोई भी बुक्स बचेंगी नहीं जब तक हम उन्हें बचाएँगे नहीं, अगर हमने उन्हें बचाया नहीं तो। You won't learn your lessons if you don't study regularly, तो इसका मतलब कि तुम्हें अपने लेसन याद नहीं होंगे अगर तुमने रोज पढ़ाई नहीं की तो। Tommy will have an accident unless he drives more slowly. Tommy का एक एक्सीडेंट होगा अगर वो, टॉमी का एक एक्सीडेंट होगा अगर वो धीरे नहीं चलाएगा तो। तो अब हमें ये नीचे दिए गए सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। जैसे पहला है if I don't go to Anu's party tonight, मतलब अगर मैं अनु की पार्टी में आज नहीं गई तो, तो क्या होगा, तो वो नाराज हो जाएगी। तो क्या होगा, if I don't go to Anu's party tonight she will get annoyed, तो वो हो जाएगी, मतलब कि भविष्य काल में। अगला है if you don't telephone the hotel to order food, मतलब कि अगर तुमने होटल में टेलीफोन करके खाना नहीं ऑर्डर किया, you will miss your evening meal, तो तुम शाम की, शाम का खाना मिस कर दोगे, यानी कि कर दोगे अगर अभी नहीं किया तो। तो ये देखा आपने क्या कैसे है सेंटेंस। अगला है unless you promise to write back I shall keep requesting you, मतलब जब तक तुम मुझे वादा नहीं करते कि तुम वापस लिखोगे, मैं तुम्हें रिक्वेस्ट कर, मैं तुम्हें रिक्वेस्ट करता रहूँगा या करती रहूँगी। If she does not play any games, अगर वो कोई खेल नहीं खेलेगी तो, तो उससे क्या होगा, तो वो बहुत आलसी और अनफिट बन जाएगी। She will become lethargic and unfit. फिर है unless that little bird flies away quickly, जब तक वो, अ, अगर वो छोटी चिड़िया जल्दी से नहीं उड़ी तो क्या होगा? तो बिल्ली उस पर पंजा मार देगी। The cat will pounce on it. फिर अगला है राइटिंग सेक्शन। तो इसमें देखते हैं क्या है question. A new revised volume of Isaac Asimov's short stories has just been released. Order one set. Write a letter to the publisher Mindframe Private Limited, 1632 Asaf Ali Road, New Delhi, requesting that a set to be sent to you by value payable post and giving your address. Your letter will have the following parts: addresses of the sender and receiver, salutation, body of the letter, closing phrases and signature. तो इसमें आपको एक खत लिखना है, एक लेटर लिखना है। तो अभी अभी आइसेक एसिमोव, आइसेक एसिमोव कौन है? इस लेसन के लेखक। तो उनकी अभी अभी एक शॉर्ट लघु कथाओं की अ, एक किताब अभी अभी पब्लिश हुई है, अभी अभी निकली है। तो हमें उसका एक सेट मंगाना है। तो हमें उस पब्लिशर को खत लिखना है। पब्लिशर का एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको एक सेट भेजे वीपीपी के द्वारा और अपना एड्रेस देना है। तो लेटर ऐसे शुरू होगा, एड्रेस, your address, मतलब यहाँ पे हमें अपना एड्रेस लिखना है। तो आप कुछ भी लिख सकते हो, जैसे फोर टू और उसके बाद में कोई भी रोड का नाम या अपने घर का नाम, और उसके बाद में आप कौन से ज़िले में रहते हो, कौन से शहर में रहते हो उसका नाम, फिर आज की तारीख, फिर उसके बाद में जहाँ हमें भेजना है, जहाँ से, जहाँ हमें खत भेजना है उनका एड्रेस जो कि यहाँ दिया हुआ है, यानी कि mind frame, mind frame private limited, mind frame, frame private limited, 1632 Asaf Ali road, New Delhi. फिर लिखना है हमें सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में क्या लिखेंगे हम? Request for new volume of Isaac Asimov short story. मतलब हम किसके लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं? नई वॉल्यूम, नया सेट जो आया आइसेक एसिमोव की शॉर्ट स्टोरीज का। फिर हम खत शुरू करेंगे, sir, I just came to know that a new revised volume of Isaac Asimov's short stories has just been released. I will be very grateful if you send one set of this volume as early as possible at my mailing address. Yours faithfully, Rahim Khan. Enclosed a DD for rupees 2000. यहाँ पे जैसे मान के चलो अगर वो दो हज़ार रुपये का सेट है तो हमने डीडी उसके साथ हम लगाएंगे दो हज़ार का, और साथ में बैंक का नाम लिख देंगे सामने वाले का, ठीक है। तो हमने इसमें क्या लिखना है हमें लेटर में?
I just came to know, मतलब मुझे अभी भी पता चला है कि आइसैक एसिमोव की लघु कथाओं की किताब अभी अभी छपी है, तो मैं बहुत आभारी होऊँगा या होंगी अगर आप मुझे इस सेट, अगर आप मुझे इस वॉल्यूम का एक सेट भेजेंगे जल्दी से जल्दी इस एड्रेस पर। योर्स फेथफुली। तो यहाँ मैंने रहीम खान नाम लिया, आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके हम ये खत लिखें। फिर अगला है, अगले क्वेश्चन में आपको क्या करना है, आपको चार चार के ग्रुप बनाने हैं और उसमें इस टॉपिक को डिस्कस करना है कि the schools of the future will have no books and no teachers, मतलब भविष्य की स्कूलों में ना तो कोई किताबें होंगी और ना ही कोई टीचर होगा। तो आप ये डिसाइड कर सकते हो कि आपका ग्रुप इस आ, के आ, मत में बोलेगा या इसके पक्ष में बोलेगा या विपक्ष में। मतलब आप ऐसा चाहते हो कि अगर आप ऐसा चाहते हो कि भविष्य के स्कूलों में कोई किताबें या कोई टीचर ना हो तो आप इसके पक्ष में बोले, और नहीं तो आप इसके विपक्ष में अपनी दलील देना। और ये इन सारी चीज़ों के लिए आप ये सारे फ्रेजेस यूज़ कर सकते हो, जैसे in my opinion, I we fail to understand why. In my opinion मतलब मेरी राय में, I we fail to understand why का मतलब आ, मैं या हम ये आ, समझने में बिल्कुल आ, बिल्कुल सक्षम नहीं है कि क्यों आप ऐसा कह रहे हैं, आप ऐसा कहना चाहते हैं। आई होल हार्टेडली सपोर्ट या अपोज the view that, मतलब मैं पूर्णतः दिल से इसका समर्थन या इसका विरोध करता हूँ किसी भी चीज़ का जो सामने वाला कहे। फिर है at the outset let me say, मतलब जाते जाते मुझे कहने दीजिए कि I would we would like to raise the issue of और आर्ग्यू अगेंस्ट, मतलब मैं या हम चाहेंगे कि हम ये मुद्दा उठाएँ या इसके विपक्ष में अप, कहे कुछ। I should like to draw attention to, मैं चाहूँगा आप, आपका ध्यान इसकी तरफ खींचना। तो ऐसे सारी जैसे my our worthy opponent has submitted that, on the contrary I firmly reject. तो आप जैसे जो अगर पक्ष में हैं तो वो ये बता सकते हैं कि भविष्य में uh, कोई uh, स्कूल या बुक्स में, स्कूल में बुक्स या कोई टीचर्स नहीं होंगे क्योंकि कंप्यूटर जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, कंप्यूटर की डिजिटल टेक्नोलॉजी, इंटरनेट का लिंक, इंटरनेट की कितनी, अब इंटरनेट कितना फैला हुआ है, जैसे अभी भी आप लोगों की Online क्लासेस चल रही होंगी और जो माता पिता है उनके स्वभाव में भी बदलाव आ गया है और अब इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस के और अच्छे टीचर कम मिलते हैं और जो अब इतने सारे गैजेट आ गए नए नए फ़ोन, लैपटॉप, आईपैड, कंप्यूटर और स्टेशनरी का खर्चा कम होगा, किताबों पे खर्चा कम होगा, वेस्टेज कम होगा, किताबों पे, कॉपियों पे, पेंसिल पे, पेन पे। और इसके अगर हम विपक्ष में बोले तो अगर स्कूल जो है फ्यूचर में में अगर उनमें कोई किताबें, कोई टीचर नहीं होगी तो इससे जो बच्चे होंगे वो मशीनों के गुलाम बन के रह जाएँगे और टीचर जो होंगे उनको कंप्यूटर रिप्लेस कर देगा। और जो कंप्यूटर उनको इंसानियत का पाठ नहीं पढ़ाएगा, सही गलत में फ़र्क करना नहीं सिखाएगा। और इंसान जो है वो और ज़्यादा मटीरियलिस्टिक हो जाएगा मतलब उसको सिर्फ चीज़ों से प्यार होगा। बच्चे जो हैं वो बहुत ही इनडिसिप्लिन्ड होंगे। और बच्चों के मन में पेरेंट्स के लिए, बड़ों के लिए, अपने दोस्तों के लिए कोई इज्जत नहीं रहेगी और भाईचारे की कोई भावना नहीं रहेगी बच्चों में। तो इस तरीके से देखेंगे हम। फिर अगला है the poem, अगला है poem the road not taken. तो ये एक बहुत फेमस पोएम है रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी हुई। तो इस पोएम को, ये पोएम है चॉइसेस के बारे में, मतलब हम कैसी, क्या चुनाव करते हैं, चुनाव का मतलब हम किन चीज़ों को चुनते हैं, किन चीज़ों को छोड़ देते हैं, और वो चीज़ें और वो चॉइसेस जो हमें बन, एक इंसान बनाती हैं, जैसे हम आज हैं। Two roads diverge in a yellow wood, and sorry I could not travel both, and be one traveller long I stood, and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth. तो एक yellow wood, two roads diverged in a yellow wood, मतलब कि एक पीले रंग के जंगल में दो रास्ते फटते थे, यानी कि एक लेफ्ट जा रहा हो और एक राइट जा रहा हो। आप अपने दिमाग में एक बार इस सिचुएशन को इमेजिन करके देखो, पीला रंग का जंगल, बहुत सारे घने घने पेड़ और दो रास्ते फट रहे हो, एक लेफ्ट जा रहा हो एक लाइव राइट। और and sorry I could not travel both, और सॉरी मैं दोनों पे नहीं चल सकता, कोई भी नहीं चल सकता ना एक बार में दो रास्तों पे। एंड बी वन ट्रैवलर, मतलब आप दोनों रास्तों पे चलकर एक राही तो नहीं बन सकते ना। Long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth, मतलब मैं बहुत देर तक खड़ा रहा और जितनी दूर तक मेरी आंखें जा सकती थी वहां तक मैंने जाकर देखा कि ये आगे रास्ता कहाँ जाके मुड़ता है। Then took the other just as fair and having perhaps the better claim.
And uh, because it was grassy and wanted wear, though as for that passing there, that the passing there had worn them really about the same. और फिर उसके बाद मैंने दूसरी रोड ली जो वैसी ही दिखती थी और जिस जो मुझे ज़्यादा सही लगी क्योंकि उसमें बहुत सारी घास थी और उस वो चाहती थी कि कोई उस पर चले। जबकि पर ऐसा था कि जो उससे निकल रहे थे उन वो उस पर उतना ही चले थे। And both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. तो कवि क्या कहते हैं? And took the other just as fair and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had worn them really मतलब उस दो दो राहे पर खड़े होकर कवि ये सोचते हैं कि वो दोनों ही रास्तों को ढंग से देखते हैं और ये सोचते हैं कि वे दूसरे रास्ते से जाएँगे, क्योंकि ये रास्ता कवि को सही लगा क्योंकि उस रास्ते में अभी भी लंबी लंबी घास हरी उगी हुई थी, यानी कि उस रास्ते से अभी तक कोई गुजरा नहीं था। जबकि जो दूसरा वाला रास्ता था वो पूरा बंजर दिखाई पड़ रहा था, मतलब कि उस रास्ते से पहले भी बहुत लोग गुजर चुके थे और जब यात्री इस रास्ते से गुजरे थे तो उनके पैरों से घासें दब चुकी थी और इसी वजह से वो रास्ता बंजर दिख रहा था। इसलिए कवि को पहला वाला रास्ता खुद के लिए बेहतर जान पड़ा क्योंकि अभी तक उस रास्ते से कोई भी यात्री गुजरा नहीं था। And both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. कवि ये सोच ही रहा होता है कि कौन से रास्ते में जाना है और कौन से में नहीं, तब वो इस परिणाम पे पहुँचते हैं कि आज के दिन वो अकेले ऐसे यात्री हैं जो जंगल में इतनी दूर तक आए हैं कि दोनों ही रास्तों में ऐसे कोई पैरों के ताज़ा निशान यानी कि पत्तों के कुचले जाने के निशान दिखाई नहीं दे रहे हैं। फिर कवि दूसरे रास्ते में जाने का फैसला करते हुए ये सोचते हैं कि वो पहले रास्ते से फिर कभी चले जाएँगे, जबकि उसे भली भांति ये पता है कि वो फिर इस जंगल में दोबारा नहीं आएँगे।
और फिर कवि को ये भी पता होता है कि जंगल के रास्ते किस तरीके से भूल भुलैया होता है और कौन सा रास्ता कहाँ मिलेगा किसी को नहीं पता। फिर दोनों रास्ते आगे जाके मिलेंगे भी या नहीं किसी को नहीं पता। यानी कि एक बार कोई रास्ता चुन लेने पर आप दोबारा उस जगह पहुँच जाएँगे या नहीं कोई नहीं जानता। I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence two roads diverged in a wood and I took the one less travelled by and that has made all the difference. तो अब कवि हमें अपने द्वारा लिए गए निर्णय का उनके भविष्य में पड़ने वाले प्रभाव के बारे में बता रहे। वो ये कहते हैं कि उनके द्वारा दूसरे रास्ते में चलने का निर्णय बिल्कुल भी आसान नहीं था, वो बहुत ही कठिन था। और भविष्य में जब भी वो इस घटना को याद करेंगे तो उनका मन चिंता से भरेगा, क्योंकि उनके पास विकल्प ये था कि वो साधारण रास्ते से जा सकते थे। फिर भी उन्होंने ऐसा रास्ता चुना जहाँ उन्हें पता नहीं था कि क्या होने वाला है, और इसलिए इस निर्णय ने उनके सोचने का तरीका बदल दिया और अब उन्हें अपने जीवन से साधारण मार्ग को हटा दिया। मतलब कवि ये कहना चाहते हैं कि इस निर्णय ने उनके जीवन पे अच्छा प्रभाव डाला है। आया कितनी, कितना गहरा मतलब है इस कविता का। तो अब हम कर क्वेश्चन। तो डाइवर्ज्ड का मतलब होता है separated and took a different direction, मतलब जहाँ कोई चीज़ अलग हो रही हो और दूसरी दिशा में जा रही हो। अंडर ग्रोथ का मतलब होता है dense growth of plants and bushes, मतलब बहुत आ, भारी मात्रा में जब झाड़ियाँ या पेड़ पौधे उग जाएँ तो वो उसे अंडर ग्रोथ कहते हैं। वांटेड वेयर मतलब जब उसे काम में नहीं लिया गया हो। हेंस मतलब फ्यूचर में। तो पहला क्वेश्चन है, where does the traveller find himself, what problem does he face. तो ट्रैवलर यानी कि रा, रा, राही यानी कि कवि अपने आप को कहाँ पाए, तो उन्होंने अपने आप को एक येलो वुड में पाया, यानी कि एक जंगल में। और उनको ये परेशानी हो रही थी कि उस जंगल से दो रास्ते निकलते थे, दो रोड, तो वो कौन सी रोड पे जाए, तो वो कौन सी रोड पर जाए। तो discuss what these phrases mean to you. A yellow wood, yellow wood का मतलब क्या होता है, जैसे जब जंगल जो होते हैं उनमें जब बहुत धूप बहुत गर्मी की वजह से जब पत्तियाँ सूख जाती हैं तो अक्सर हरे भरे जंगल पीले पड़ जाते हैं, तो वो होता है येलो, उसे येलो वुड कहा जाता है। अगला है it was grassy and wanted where, मतलब कि आ, ये वो बहुत ही हरा भरा था और बहुत काफ़ी समय से इस्तेमाल नहीं किया गया था। The passing there मतलब जो वहाँ से निकल रहे थे, गुजर रहे थे। Leaves no step had trodden black मतलब कि कोई भी पत्ते काले नहीं पड़े थे कुचले जाने की वजह से। How way leads on to way मतलब भूल भुलैया जैसा रास्ता। Is there any difference between the two roads as the poet describes in stanza two and three? तो जैसा कि दूसरे और तीसरे स्टैंजा में हमने देखा कि कवि कह रहे दोनों ही रोड एक जैसी थी, दोनों ही रोड जो थी हरी भरी हो रखी थी, एक हरी भरी थी और दोनों ही रोड पे पत्ते ऐसे ही थे, बिल्कुल ताज़े पड़े हुए थे, जैसे किसी ने उन पर पैर नहीं रखा हो। तो दोनों ही रोड एक जैसी थी स्टैंजा टू और थ्री में। और जबकि फिर दूसरे in the last two lines of the poem, तो जो आखिरी दोनों, आखिरी दो पंक्तियाँ हैं इस कविता की, उसके अनुसार जो कवि जिस रोड पर चले वो रोड वैसी थी जिस पे लोग कम चले थे, मतलब जिस पे जिससे ज़्यादा यात्री नहीं गुजरे थे। What do you think the last two lines of the poem mean? Looking back, does the poet regret his choice or accept it? तो जो आखिरी दोनों लाइनें हैं इस कविता की, वो ये बताना चाह रही है, कवि ये कहना चाह रहे हैं कि उन दोनों रोड में से मैंने वो रोड पकड़ी, यानी कि वो रोड चुनी जो जिस पे ज़्यादा लोग नहीं चले थे, जिससे ज़्यादा लोगों ने इस्तेमाल नहीं किया था, और उसी ने आ, सारा आ, उसी ने उसी की वजह से मेरे जीवन में इतना बदलाव आया है। तो जब अगर पीछे देखें तो ऐसा नहीं लगता कि कवि को अपने इस निर्णय से कोई दुख होता है, जबकि उन्होंने इसे एक्सेप्ट कर लिया है, यानी इसे मान लिया है। फिर अगला क्वेश्चन है, have you ever had to make a difficult choice और do you think you will have difficult choices to make, how will you make the choice? तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, क्या आपको कभी कोई आ, मुश्किल आ, चुनाव करना पड़ा किन्हीं दो चीज़ों के बीच में या कोई भी, और क्या आपको या क्या आपको लगता है कि आपको ऐसी डिफ़िकल्ट चॉइसेस, मुश्किल चॉइसेस लेनी पड़ेंगी, तो आप ये चॉइसेस कैसे लेंगे, ये आप आपस में बात करके देखना। After you have made a choice, do you always think about what might have been और do you accept the reality? और जब क्या आपने कोई चीज़ चुन ली होती है तो क्या आप हमेशा ही सोचते रहते हैं कि क्या हो सकता था, या आप जो हो जाता है उसे मान लेते हैं? तो ये था हमारा लेसन नंबर वन।